यार जब ना इंसान सारे रास्ते भटक के मोह माया से बोर हो जाता है तो उसे सिर्फ एक ही द्वार याद आता है, haridwar.
So guys, Har ki Pauri में हम लोगों ने स्नान वगैरह कर लिया है और इसके बाद अभी हम जा रहे हैं विष्णु घाट। जो सो गाइस, दिन की शुरुआत गंगा के पावन तट पे करने के बाद हम लोगों ने होटल से चेकआउट कर लिया है और अभी फ़िलहाल हम जा रहे हैं Mansa Devi temple. So Mansa Devi temple जाने के लिए दो तरीके, एक तो आप अपर रोड से पैदल चले जाइए मनसा देवी के मेन गेट तक, और दूसरा तरीका है कि वहाँ से आप ऑटो ले लीजिए। तो हमको जो ऑटो मिला है वो हम पाँच लोग हैं, पाँच लोगों का डेढ़ सौ रुपये उन्होंने चार्ज किया हुआ है। तो ये लोग ये हमको डायरेक्ट वहीं छोड़ देंगे जहाँ पर से उड़न खटोला चलता है।
वहाँ जैसे ही आप पहुँचते हैं आपको सीढ़ियों के थ्रू नीचे एक छोटी सी मार्केट में आना होता है और वहीं पे आपको एक छोटा सा काउंटर भी मिल जाएगा। इसी काउंटर में दोस्तों आपको टिकट्स वगैरह ख़रीदने होते हैं, तो अगर आप लोगों को दोनों चंडिका देवी और मनसा देवी दोनों के टिकट लेने हैं वो भी आपको यहीं से मिल जाएंगे ट्रॉली के। और जो अगर दोनों टिकट्स लेते हैं आपको तो आपको बस के थ्रू ट्रांसपोर्ट किया जाता है दूसरे ट्रॉली के एंट्री पॉइंट पे। हमारे केस में हम लोगों ने मनसा देवी का ही टिकट लिया था और जो ट्रॉली का एंट्री पॉइंट है दोस्तों वो भी पास में ही है।
सो uh, ये जो ट्रॉली है इसका टिकट है एक सौ पच्चीस रुपये पर हेड, आना जाना इसमें दोनों इंक्लूडेड रहता है। और आप चाहो तो पैदल भी जा सकते हो। और ये देखिए, ये है पैदल मार्ग, ये पैदल मार्ग है ये वाला।
मंदिर में एंट्री करने के साथ ही ना आपको छोटे छोटे बहुत सारे मंदिर देखने को मिलेंगे जिसमें पुजारी आपको अपनी तरफ बुलाएंगे कि यहाँ पे प्रसाद चढ़ाएं। एक बारी के लिए हम भी कंफ्यूज हो गए थे कि यार मेन मंदिर है कौन सा, तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ जो मेन मंदिर पड़ता है वो आगे की तरफ पड़ता है।
इस तरह से हमारे mansa devi mandir के दर्शन काफ़ी अच्छे तरीके से हो चुके हैं। तो यहाँ पे आने के दो तीन ऑप्शन है। एक तो आप उड़न खटोला से आ सकते हैं जैसा कि मैंने बताया था, और दूसरा ऑप्शन है आप पैदल मार्ग के थ्रू आ सकते हैं। एक और ऑप्शन है कि यहाँ पे स्कूटीज़ वगैरह वाले लोग रहते हैं, आपका सौ रुपये लेके पैदल ना, अगर आपको नहीं चलना है तो आपको ऊपर तक मंदिर तक छोड़ देते हैं और नीचे ड्रॉप कर देते हैं। तो ये तीन ऑप्शन हैं। अभी हमने दर्शन कर लिए जैसा कि आपने देखा, और अभी हम फिलहाल जाते हैं नीचे, थोड़ा एक्सप्लोर करते हैं क्या क्या चीज़ें खाने पीने के लिए अवेलेबल है यहाँ पे। सो गाइस, जैसा कि आपने देखा यहाँ पे खाने पीने के आइटम यहीं पे मंदिर में ही अवेलेबल है। बिल्कुल मंदिर से आप एग्जिट हो जाते हो, वैसे तो दुकानें अंदर से स्टार्ट हो जाती हैं। तो अभी हम लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं एक रेस्टोरेंट में। यहाँ पर से व्यू भी काफ़ी अच्छा दिख रहा है सामने, मैं अभी दिखाता हूँ। और आपको यहाँ पे जो रेट है खाने के वो आपने अभी देख लिए होंगे, इस तरह से यहाँ पे रेट है। सो गाइस, वहाँ से हम लोग वापस पहुँच गए हैं Harki Pauri की पीछे वाली पार्किंग में। और बताने लायक एक बात यह है कि जाते वक्त हमें जो चार्ज पड़ा था वो डेढ़ सौ रुपये लिया था ऑटो वाले ने, पाँच लोगों का पूरा लोग बुक करके गए थे। आते वक्त हमें सौ रुपये में, हालांकि उसने थोड़ा सा हमें पीछे छोड़ दिया था, बट यहाँ तक हम पैदल आ रहे हैं। बट अगर आप चाहो तो बार्गेनिंग करना मत भूलना जब भी अगर आप चाहो। सो गाइस, Harki Pauri के बाद हम आ गए हैं सीधा अब daksh mahadev temple पे। तो यहाँ तक पहुँचने के लिए थोड़ा सा बीच में रोड का काम चल रहा था तो हमें पतली पतली गलियों से आना पड़ा। बट अच्छी बात यह है यहाँ आके कि यहाँ पे खुद की कार पार्किंग है और हमने अपनी गाड़ी लगा दी है पार्किंग में। और पार्किंग का चार्ज कुछ ज़्यादा नहीं है, तीस चालीस रुपये के आसपास है। तो यहाँ से भव्य मंदिर दिख रहा है सामने, तो चलते हैं अंदर। सो गाइस, प्राचीन मंदिर की छोटी सी स्टोरी ये है कि यहाँ पे माँ सती ने अपने प्राण त्यागे थे अपनी योग शक्ति से। तो जब राजा दक्ष ने यहाँ पे यज्ञ करवाया था, तो जो हमने अभी देखा वो यज्ञ कुंड है जहाँ पे दक्ष ने यज्ञ करवाया था, राजा दक्ष ने। और जो अंदर वाला यज्ञ कुंड है, जो अभी आपने यहाँ पे अंदर फोटो खींचना या वीडियोग्राफी अलाउड नहीं है तो मैं आपको दिखा नहीं सका, लेकिन एक और यहाँ पे कुंड है जिसमें माँ सती ने अपनी योग शक्ति से अपने प्राण त्याग दिए थे। तो इसीलिए ये मंदिर बनाया गया है। और साथ साथ में यहाँ पे बहुत सारे और भी मंदिर हैं, हनुमान जी का मंदिर, माता रानी का मंदिर, शनि मंदिर और भी बहुत सारे गंगा जी का मंदिर, काफ़ी सारे मंदिर चारों ओर हैं। तो काफ़ी एक भव्य मंदिर ये माना जाता है यहाँ पे, और काफ़ी प्राचीन काल से ये मंदिर यहाँ पे उपस्थित है। तो गाइस, अगर आप आते हो haridwar तो इस मंदिर को ज़रूर विजिट कीजिए।
सो गाइस, haridwar के ट्रैफिक से बाहर निकल के हम लोग चंडिका देवी जा रहे हैं। तो चंडिका देवी के लिए जो है एक मोड़ आता है रोड पे, वहाँ से पैदल मार्ग स्टार्ट होता है। ये तकरीबन डेढ़ किलोमीटर का पैदल मार्ग है और पैदल मार्ग बिल्कुल सही है, सीमेंटेड टाइप का है अभी तक। आगे कुछ ख़राब होगा तो मैं ज़रूर बताऊँगा। तो चलिए चंडा चंडिका देवी के दर्शन करके आते हैं और अपनी यात्रा को आगे बढ़ाते हैं। सो गाइस, थोड़े बहुत शॉर्टकट्स लेके हम लोग जल्दी जल्दी मंदिर की ओर पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं, because हमें आज ही हल्द्वानी की तरफ वापस लौटना भी है और कम से कम चार पाँच घंटा लगने वाला है, because traffic भी बहुत दिख रहा है। सो गाइस, ये जो पैदल मार्ग है थोड़ा सा हल्का सा चढ़ाई है और साथ ही साथ में थोड़ा सा ऊपर आने के बाद यहाँ पे बहुत ही अमेजिंग एक haridwar का व्यू देखने को मिल रहा है मेरे पीछे, जैसे कि आप पीछे देखिए। और ये पूरा यहाँ से नदी भी दिख रही है, गंगा नदी, और वो पूरा यहाँ से वहाँ तक ना पूरा मैदानी इलाका दिख रहा है। ये कि यहाँ पे विश्राम गृह भी है, साथ में एक मंदिर भी है। बढ़िया, चलो शॉर्ट चलते हैं।
यस।
साइकिल चलाने का भाई को पूरा फायदा हो रहा है।
अरे एक नंबर भाई, साइकिल की ट्रेनिंग एक नंबर होगी यहाँ। जो लोग haridwar देहरादून से भाई चंडीगढ़ देवी पैदल पैदल मारोगे, साइकिल चलाओ। नेशनल में सिलेक्शन नहीं हुआ तब क्या ना भाई साहब, स्टेट लेवल आराम से निकलेगा इसमें। इतनी बढ़िया ट्रेनिंग होगी ना कसम से यार, पक्का आऊंगा मैं साइकिल में haridwar में, सौ परसेंट आऊंगा। हाँ तो आइए सर।
हाथ देना पड़ता था, रुक जा। सो इस तरह से कुछ कुछ शॉर्टकट्स लेके हम लोग जल्दी पहुंच गए हैं। हमारी फैमिली भी थोड़ा नीचे ही है और यहाँ से एक अमेजिंग व्यू देखने को मिल रहा है। I hope आप लोगों को साफ दिख रहा होगा। haridwar में गंगा नदी दिख रही है, आहा ज़बरदस्त व्यू। और ये सामने रहा हमारा चंडिका देवी मंदिर और सामने ही टेम्पल्स वगैरह भी हैं। और कई लोग यहाँ पे बाइकें लेके भी आए हुए हैं, बाइकें और स्कूटी लेके। तो पार्किंग भी थोड़ी सी अवेलेबल है, परमानेंट पार्किंग नहीं है बट थोड़ा सा साइड साइड लगा सकते हो अगर आप जगह है तो। सो गाइस, यहाँ पे आने के भी मुझे पता लगा कि दो रास्ते हैं, एक रास्ता जो मेरे पीछे आप ये देख रहे हो और एक रास्ता जहाँ से हम आए। तो जो नीचे वाला रास्ता है दो किलोमीटर लंबा है और जहाँ से हम आए वो करीबन सवा एक किलोमीटर है अप्रॉक्स। और जहाँ से हम आए वो ज़्यादा चढ़ाई वाला है। अगर आपको ज़्यादा चढ़ाई अवॉइड करनी है तो आप दो किलोमीटर वाले से आ सकते हो, जो कि थोड़ा सा लंबा पड़ेगा। दोनों के एंट्री पॉइंट अलग अलग है। तो अभी हम पहुँच गए हैं टेम्पल पर और यहाँ पर आपको नाना प्रकार की दुकानें मिल जाएंगी प्रसाद के लिए और काफ़ी सारी चीज़ों के लिए। और पार्किंग के लिए यहाँ पर आप लोगों ने अगल बगल रोड के स्कूटी और बाइक्स वगैरह लगाई हुई हैं। और आज थोड़ी भीड़ कम लग रही है मुझे यहाँ पे, नहीं तो यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा भीड़ होती है, यहाँ तक लाइन लगी होती है जहाँ पर मैं खड़ा हूँ अभी। ये देखिए,
एक नंबर।
सो गाइस यहाँ जूता रखने के लिए आप इस तरह से दुकानों में लोग कोशिश करते हैं, बट आप यहाँ पे आ सकते हैं। यहाँ पे पूरा रैक वगैरह बनाए हुए हैं, तो जो मर्जी आप दुकान में आना चाहो आ सकते हो, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। जितने नज़दीक मंदिर के नज़दीक हो उतना सही है, और इनसे प्रसाद इत्यादि भी ले सकते हैं। सो गाइस ये जो मेरे पीछे से रास्ता आ रहा है, ये अगर आप ले लिए भैया। सो गाइस जो पीछे से रास्ता आ रहा है ये अगर आप लोग ट्रॉली से आ रहे हो तो इधर से आओगे, और नीचे से जो रास्ता आ रहा है पीछे वो रास्ता पैदल वाला रास्ता है। तो फिलहाल हम लोग मंदिर के एंट्री पॉइंट पर पहुँच गए हैं और भीड़ थोड़ी सी कम है। सो गाइस माता के भव्य दर्शन करने के बाद अब हम मंदिर के बाहर आ गए हैं और इस वीडियो में आपको यहाँ की सारी जानकारी मिली। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी और अधिक जानकारी आपको चाहिए या कुछ भी सजेशन है वीडियो से रिलेटेड, आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you so much for watching, see you soon.